विद्वान और इतने महान पद पर बैठे हुए व्यक्ति के द्वारा इतने विनम्र शब्दों का जो उच्चारण करते हुए देखा, मुझे लगा किसी भी ज्ञानी व्यक्ति को अपने अहम भाव को कितना किस हद तक तोड़ देना चाहिए, ये उसका उदाहरण है। जैनों ने जो मंत्र दिया नवकार मंत्र, उसकी शुरुआत होती है नमो से, नमस्कार से। नमस्कार क्या है? अहम भाव को तोड़ने का सबसे सीधा सरल और पहला मंत्र है नमस्कार। हमारे वर्तमान युग का यह सबसे बड़ा दोष आ चुका है कि आज के जमाने में लोग झुकना नहीं जानते, सब अकड़ कर रहना पसंद करते हैं। पहले जमाने में लोग सुबह उठकर अपने माँ-बाप के पांव छुआ करते थे, पंचांग नमाते थे, दोनों घुटने दोनों हाथ नमा करके और शीश अपना माता पिता और गुरु के चरणों में रखा करते थे। धीरे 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 परंपरा बदली, लोग खड़े खड़े ही पांव छूने लगे। धीरे धीरे और परंपरा बदली और अब तो लोग घुटने तक भी पूरा झुक नहीं पाते हैं और खड़े खड़े ही यूं प्रणाम करते हैं जैसे कोई कमर हिलाने में उनको तकलीफ होती है। ये अहम भाव का पोषण है। मेरा अनुरोध है कि अपन लोगों में से किसी की भी ऐसी कोई आदत हो तो पूरा झुकना सीखे। और झुकना उसके लिए नहीं झुक रहे हम, हम अपने अहम भाव को तोड़ने के लिए झुक रहे हैं। किसके लिए झुक रहे हैं? अहम भाव को तोड़ने के लिए। इसीलिए जैनों ने जो नवकार मंत्र दिया उसके शब्द हैं नमो अरिहंताणम। नमो, इस शब्द पर हम गौर करें, नमस्कार पर। नमो, न यानी नहीं, म यानी मैं, तो जहां मैं नहीं तू ही तू है, उसका नाम है नमो। जहां न नहीं, म मैं, मैं नहीं, क्या है मेरी औकात? <laughs> अपन लोगों की औकात क्या है? गाजर मूली की तरह पैदा हुए हैं अपन लोग और एक दिन मर खप के पूरे हो जाएंगे। अपन लोगों की औकात क्या है? रावण जैसों की शक्तिशाली राजाओं की भी औकात मिट्टी में मिल गई तो अपनी तो औकात ही क्या है। कंस जैसे धूल में मिल गए तो अपन लोग तो हैं ही किस बिसात के। आकाश को देखो तो हमेशा प्रेरणा लो कि मुझे इतना ऊपर उठना है, इतना ऊपर उठना है जितना ये आकाश है। और ज़मीन को देखो तो ये प्रेरणा लो कि मैं किस बात का गुरूर करूं, आखिर अपन सब लोगों को इसी मिट्टी में मिल जाना है। अहम भाव चित्त के क्लेश संक्लेशों को न्योता देने का द्वार। अहम भाव अर्थात चित्त के क्लेश और संक्लेशों को न्योता देने का दरवाजा।
एक बहुत महान विद्वान संत हुए हैं जिनका नाम था उपाध्याय यशो विजय जी महाराज। कहते ये आदमी इतने महान विद्वान थे, इतने जबरदस्त विद्वान थे कि इन्होंने चार महीने तक केवल आठ अक्षरों पर ही अपने पूरे pravachan दिए, संयोगा विप्पमुक्कस्स। केवल इन आठ अक्षरों पर पूरे चार महीने तक उनका विवेचन करते चले गए अलग अलग दृष्टिकोणों से अलग अलग एंगलों से। तो उनकी इस विद्वत्ता से प्रेरित और प्रभावित होकर के उस समय के राजा ने उनको विशारद की पदवी दी, यानी महान विद्वान, महान पंडित। तो विशारद की पदवी मिलने के बाद यशो विजय जी जब भी चलते तो उनके आगे आगे चार ध्वजाएं रहती थी। भाई ध्वजाएं फुरक रही हैं, कोई कहते हैं वो सब कौन से महाराजा हैं, वो आ रहे हैं जिनके आगे ध्वजाएं फुरक रही हैं, ध्वजाएं फहरा रही हैं। तो चार चार ध्वजाएं लेकर के चलते थे। तो घूमते घामते चलते फिरते आखिर वे दिल्ली पहुंचे। तो वहां पर वे pravachan देने लगे। तो जब नगर में प्रवेश हुआ तो वही चार ध्वजाएं चलती थीं। तो लोगों ने देखा क्या ठाठ है, क्या बाट है। pravachan देने लगे जब वे दिल्ली में पहुंचकर, तो तभी एक बुजुर्ग अनुभवी महिला खड़ी हुई, श्राविका खड़ी हुई, और उसने यशो विजय जी महाराज से पूछा कि प्रभु जी, मेरा आपसे एक प्रश्न है। बोले क्या प्रश्न है? बोले महाराज जी, अपने धर्म में गणधर गौतम स्वामी जी हुए, तो गौतम स्वामी जी ज्यादा ज्ञानी थे या आप ज्यादा ज्ञानी हैं? यशो विजय जी ने भरी सभा के बीच में उन्हें कहना ही पड़ा, भाई गौतम स्वामी जी तो हमारे पूर्वज हैं, वो हमसे ज्यादा ज्ञानी थे, गौतम स्वामी जी तो हमसे ज्यादा ज्ञानी थे। तो उस बुजुर्ग अनुभवी महिला ने पूछा, भगवान तब फिर आप मुझे ये बताइए कि जब गौतम स्वामी जी चलते थे तो अपने आगे कितनी ध्वजाएं फहराते हुए चलते थे? यशो विजय जी को बात समझ में आ गई कि ये महिला क्या कहना चाहती है। अर्थात गणधर गौतम स्वामी जी चौदह पूर्व के ज्ञानी होने के बावजूद सीधे सरल ढंग से चल दिया करते थे, और मैं उपाध्याय यशो विजय मैंने चार किताबें क्या पढ़ ली, चार शास्त्र क्या पढ़ लिए, चार महीने एक शब्द पर मैंने व्याख्यान क्या दे डाले और मैं अपने आगे चार ध्वजाएं लेकर चलता हूं। यशो विजय जी का अहम भाव टूट गया। उन्होंने बुजुर्ग महिला का अभिवादन करते हुए, उसके पांव छूते हुए कहा, मां तूने मेरा गरूर तोड़ा। हाथों हाथ उसी समय ध्वजाएं अपने सामने मंगवाई, एक एक ध्वजा के दो टुकड़े किए और कहा कि इसको जमुना में जाकर के विसर्जित करके आ जाओ। यशो विजय आज के बाद ध्वजाओं के साथ नहीं चलेगा। आज के बाद तुम जैसी अनुभवी बुजुर्ग महिलाओं का सानिध्य लेते हुए अपने अहम भाव को छोड़कर और नमन भाव को स्वीकार करते हुए चलेगा। अहम भाव ही चित्त का क्लेश और संक्लेश है। अहम भाव ही चित्त का क्लेश और संक्लेश है। इसीलिए सबसे बेहतर है भाई, अहम भाव को तोड़ना है तो दुनिया में जो लोग भी मिलते हैं, छोटों को भी आप कहने की आदत डालें, बड़े बुजुर्गों के पांव छूने की आदत डालें। ये अहम भाव को तोड़ने के लिए है। संवत्सरी पर्व की आराधना करो तो ये मत सोचो कि मैं बड़ा हूं, वरन बड़े होते हुए भी छोटों के पांवों में झुक करके क्षमा प्रार्थना करो कि मेरे द्वारा साल भर में कोई भी त्रुटि हो गई हो तो क्षमा करना भैया। अहम भाव को तोड़ने का तरीका है। अहम भाव को तोड़ने के लिए कभी-कभी अपने घर में झाड़ू पोंछे भी लगा लिया करो। महिलाएं तो लगाती हैं, इसलिए महिलाओं में अहम भाव कम होता है, ईगो कम होता है। अपन जो पुरुष होते हैं ना, उनमें ईगो ज्यादा होता है। कभी-कभी झाड़ू लगाना चाहिए। मेरा तो अनुरोध है कि कभी-कभी घर का जो बाथरूम हो ना, लैट्रिन, उसको भी साफ कर लेना चाहिए, ताकि हमारे भीतर जाति का मद, जाति का अहम भाव टूटे। गांधी जी जाते थे। अब बताओ, गांधी जी से तो अपन बड़े नहीं होंगे ना, वो तो देश के राष्ट्रपिता हुए, उससे तो अपन बड़े नहीं उनसे तो। तो वो तो हरिजनों के घरों में सफाई करने के लिए चले जाया करते थे। महर्षि रामकृष्ण परमहंस हरिजनों की बस्ती में जाते थे सफाई करने के लिए, झाड़ू निकालने के लिए। मैंने ऐसे दिव्य संतों से ही प्रेरणा पाई है, इसलिए मुझे न तो झाड़ू लगाने में संकोच है, न कहीं पोछा लगाने में शर्म है, न किसी तरह का बाथरूम या लैट्रिन साफ करने में किंचित भी लज्जा महसूस होती है। मुझे तो लगता है कि सप्ताह में एक दफा लैट्रिन बाथरूम जरूर साफ करने चाहिए खुद के।
और सप्ताह में एक दफा। ये टूटता नहीं है जल्दी। अस्सी साल का डोकरा हो जाए तो भी और छह साल का छोकरा हो तब भी एक मिनट में गुस्सा आ जाता है, बर्दाश्त नहीं हो पाता, क्योंकि अहम भाव को ठेस पहुंचती है। मैंने कहा और तुमने नहीं किया। अलग अलग तरह के मद, मान, अभिमान, अहंकार तोड़ने के रास्ते हमें खुद को ढूंढने पड़ेंगे। अगर हमें अपने सौंदर्य का गर्व है तो मेरा अनुरोध रहेगा, कभी-कभी काले कलूटे बच्चे को भी अपने हाथों से नहलाओ, उसे भी अपनी गोद में उठाओ, ताकि हमारा अहम भाव टूटे कि सुंदर मैं। इंग्लैंड की युवराज्ञी थी डायना, यही नाम था ना, हम्म? प्रिंस चार्ल्स और डायना। तो ये महिला पूरे विश्व में इसलिए समादरणीय नहीं हुई कि वो इंग्लैंड की युवा महारानी थी, वरन अनाथालयों में चली जाती, जहां पर एड्स हो चुका है ऐसे अस्पतालों में चली जाती, कैंसर से पीड़ित बच्चों के अस्पतालों में चली जाया करती। आप सुनकर ताज्जुब करेंगे कि उनका एक दृश्य बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुआ था कि एक एड्स पीड़ित बच्चे ने उनके पास आकर के उनका माथा चूम लिया था, उनका चुम्बन ले लिया था। यह दृश्य पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध हुआ था। पर डायना ने बिना कोई प्रतिक्रिया किए उस बच्चे को उल्टा अपने हाथ में उठा लिया था। और कोई होता तो पता नहीं क्या-क्या सोचता, एड्स पीड़ित, ए छी, ए गंदा, ए उधर रहे, ये वो होने में तो मुझे हो सकता है, आपको हो सकता है, किसी को कुछ भी हो सकता है, कोई भी रोग किसी को भी हो सकता है। बस यही तो विनम्रता है, यही तो जीवन का सद्गुण है, निरभिमानता है। आदमी सहजता से कहीं भी चला गया, सहज रूप में सभी के साथ पेश आ गया। तो नमस्कार होना चाहिए। ईगो को अपने समझो, किस चीज़ का ईगो है, किस चीज़ का मान अभिमान है। अपने अपने अभिमान को समझो कि मेरे भीतर किस चीज़ का अभिमान है, आपके भीतर किस चीज़ का अभिमान है। हर व्यक्ति अपने अपने अहम भाव को समझे और उसको तोड़ने का रास्ता भी खुद ही निकाले। तो मैंने रास्ते सुझाए हैं, कभी-कभी झाड़ू भी लगा लो, हम्म, कभी-कभी अपनी कार खुद धो लो, कभी बाथरूम साफ कर लो, बड़े बुजुर्गों को नमन करो, रोजाना प्रभु की प्रार्थना करो, भक्ति करो और समर्पण करने के नाम पर लड्डू पेड़े मत चढ़ाओ भगवान को। अपन क्या चढ़ा सकते हैं, वो तो अपन को देते हैं तो अपना भरण पोषण होता है। बेवकूफ़ हैं लोग जो रोजाना कोई भगवान को चावल चढ़ा रहा है तो कोई लड्डू चढ़ा रहा है, कोई पेड़े चढ़ा रहा है। गणेश जी को लोग देखो गणपति के मंदिर में जाकर के लड्डुओं की परातों की परातें रोज वहाँ चढ़ती हैं। अरे यार, अपन लोग क्या चढ़ाते हैं भगवान को? अरे गणपति अपन लोगों को लड्डू देते हैं तो अपन लोगों का भरण पोषण होता है। अपन उनको क्या चढ़ाएंगे, देने वाला वो है। चढ़ाना है तो भगवान को, दुनिया के किसी भी भगवान को लड्डू नहीं चाहिए, शनि महाराज को तेल नहीं चाहिए, महावीर स्वामी जी को आपके चावल नहीं चाहिए, दीपक नहीं चाहिए। अगर चढ़ाना है तो अपना अहम भाव चढ़ाएं, मैं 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 का जो भाव है वो हम चढ़ाएं और ये भाव लाएं, प्रभु जो करता है वो तू ही करता है। मेरे जीवन में आज जो भी खुशहाली है उसमें भूमिका मेरी नहीं तेरी है। तेरा अनुग्रह है तो मैं फल फूल रहा हूं, मेरी क्या औकात। मैं तो एक साधारण जीव की तरह, एक साधारण पंछी की तरह हूं, तेरा अनुग्रह है मुझ पर तो आज लोग।